नमस्कार, मैं पल्लवी ब्लेसिंग स्टिंग भुवनेश्वर से। मैं आज आपके सामने जो बुक को हिंदी में अनुवाद करने जा रही हूँ, वो बुक का नाम है illusions by Richard Bach. Richard Bach को कौन नहीं जानता, उनकी बहुत सारी किताबें हैं, उसमें से इल्यूजन्स एक है। इल्यूजन से पहले उस बहुत सारी किताबें लिख चुके थे, उनमें से जोनाथन लिविंगस्टन सीगुल के बाद सभी पूछ रहे थे कि नेक्स्ट बुक आप कौन सा लिखेंगे, लेकिन रिचर्ड बाक बोल रहे थे कि जितने भी बुक्स मैंने लिख दिया और ये जोनाथन के बाद मुझे और कुछ भी नहीं लिखना है, एक शब्द भी नहीं, सब मैंने लिख दिया है और कुछ बाकी ही नहीं है। लेकिन लोग सब पूछ रहे थे कि क्योंकि वो बहुत सुंदर सुंदर किताबें लिख चुके थे, लेकिन उनको लग रहा था और वो एंजॉय भी नहीं कर रहे थे लिखना, बोल रहे थे नहीं अब नहीं लिखना है, लेकिन अंदर से कुछ लग रहा था कि कुछ बाकी है, लेकिन ऐसे जीवन चल रहा था। रिचर्ड बैक एक पायलट है, उनका एक बाइप्लेन है। हर समर में वो अपनी एंटीक बाइप्लेन लेके अमेरिका की मिडवे में जाते हैं, वहाँ पे वो पैसेंजर्स को लेके राइड कराते हैं। उनको बहुत अच्छा लगता है फ्लाई करने में। वो तीन डॉलर लेते हैं एक राइड के लिए। वो सब कर रहे हैं, फिर भी उनको लग रहा है कुछ है। ऐसे एक दिन बैठे हैं जैसे एक कांच की आवाज़ की टूटने की आवाज़ आ रही है और कोई उनके गले को पकड़ के धीरे से कान के पास बोल रहे हैं कि रिचर्ड, मैं आपको जाने नहीं दूंगा जब तक आप सब कुछ पेपर में नहीं लिखोगे। तभी वो मिलते हैं इल्यूजन से। उसके बाद उनको जैसे लगता है कि लाइफ में कोई होना चाहिए, कोई गुरु या कोई भी होना चाहिए जो उनको बता सके कि एक्चुअली भ्रम, ये इल्यूजन्स क्या है। ये इल्यूजन्स है भ्रम। हम सभी भ्रम में ही जी रहे हैं। इस भ्रम के पीछे की वास्तविकता को हम जान सके। तो उनको भी लगता है कि कोई गुरु या कोई भी होना चाहिए जो मुझे बता सके कि क्या है ये ज़िंदगी, हम कैसे जिएंगे, इसके पीछे क्या है। अगर कोई सिद्धार्थ या जीसस क्राइस्ट ऐसे कोई हमारे जीवन में आ जाते तो क्या होगा, ये सब सोचते हैं। ऐसे सोचते सोचते उनको लगता है कि मुझे भी शायद कोई गुरु मिल जाए। तो ये इल्यूजन्स बुक है, सिर्फ दो ही कैरेक्टर है इस इल्यूजन्स बुक में, रिचर्ड बैक और उनके गुरु डोनाल्ड सिमोडा। इन दोनों के बारे में ही ये बुक है। तो ये बुक के बारे में, स्टोरी के बारे में हम नेक्स्ट एपिसोड में जाने जानेंगे, लेकिन पहले एक कोटेशंस के साथ ये शुरू करते हैं। उनका बहुत ही सुंदर कोटेशन है, the mark of your ignorance is the depth of your belief in injustice and tragedy. क्या है ये?
जब तक हम सोचेंगे कि इस दुनिया में कहीं इनजस्टिस हो रहा है, दुखद घटना हो रहा है तो तभी भी हम अज्ञानी हैं मतलब हमका, हमारे ज्ञान का विकास नहीं हुआ है, क्योंकि ऐसे कुछ इनजस्टिस, ये ट्रेजेडी ऐसे कुछ है ही नहीं। जो हो रहा है सब एक एक चीज़ हो रहा है, लेकिन ये कुछ दुख वाली घटना नहीं है, वो उनके हिसाब से हो रहा है, जिसके जीवन में हो रहा है उनके हिसाब से हो रहा है, वो इसे चूज़ करके ही आए हैं। लेकिन वो कैसे, ये हम समझेंगे धीरे धीरे इस स्टोरी में। तो आज के लिए इतना ही, हम अगले एपिसोड में आएंगे बुक्स के साथ। धन्यवाद।